Hello friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Maruti omni को कैसे चलाते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ में। तो सबसे पहले मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ। अब देखिए ये मारुति omni है हमारे पास और इसका लुक मैं आपको दिखा देता हूँ। 8 सीटर Maruti omni. तो चलिए अब ड्राइवर सीट पे बैठ गया हूँ। तो सबसे पहले आपको ये करना है, आपको सही तरह से बैठना है और अपना जो सीट बेल्ट है इसे लगा देना है। सेकेंड काम उसके बाद है, आपको ये देखना ज़रूरी है कि आपका अगर हैंड ब्रेक है तो हैंड ब्रेक लगा हुआ है या नहीं। ये हैंड ब्रेक जो है लगा हुआ है, इसको रिलीज करना है, ये खुल गया। ओके, उसके बाद वाला जो पोजीशन है दोस्तों, आपको यहाँ पे इग्निशन की है जो है ये देखते हैं, ये ऑन हुआ और उसके बाद हम अगर अब स्टार्ट करेंगे तो इसे प्रेस करेंगे तब ये स्टार्ट भी हो चुका है। तो उसके बाद आपको गाड़ी चलाने से पहले मिरर को भी जो है सेट कर लेना है। सही तरह से मिरर सेट करना बहुत ज़रूरी है और ये वाला जो मिरर है इसको भी सेट करना है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। मैं स्टार्ट कर चुका हूँ। स्टार्ट कर देने के बाद आप देख सकते हैं डैशबोर्ड में कोई भी सिंबल नहीं है, किसी का लाइट नहीं चलता है, तो गाड़ी ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब यहाँ पे आते हैं, देखिए ये वाला जो हमारा हैंड ब्रेक है ये भी हम रिलीज कर चुके हैं। उसके बाद वाला काम जो है दोस्तों, यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आपको तीन चीज़ें नज़र आएंगे, मैं आपको सही तरह से दिखाता हूँ। ये वाला जो एक्सीलेटर है, ये है ब्रेक और ये है क्लच। दोस्तों एक्सीलेटर का काम ये है कि स्पीड बढ़ेगा इससे, और ब्रेक का काम है ये कहीं रोकना हो, स्लो करना हो तो इसको आप प्रेस कर सकते हैं। आपको ध्यान में रखना है कि जब आप एक्सीलेटर मारेंगे उस वक्त आपको ब्रेक नहीं मारना है, क्योंकि दोनों तो एक ही पैर में होता है। लेकिन इसका रूल भी ये नहीं है कि एक्सीलेटर मारते वक्त आप जो है ब्रेक दबाएं। उसके बाद वाला काम जो है क्लच। क्लच अगर आप बाइक चलाते हो पता है, क्लच इंजन फ्री करने के लिए डाला जाता है, गियर डालने के लिए क्लच को प्रेस किया जाता है। तो काम हो गया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब हमें गाड़ी को आगे बढ़ाना है। गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले हमें ये वाला जो क्लच है, क्लच पेडल को पूरा फुल प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पे जो गियर है देख सकते हैं, ये 4 गियर वाला ये गाड़ी है, तो हमें गियर डालना है। तो अब देख सकते हैं अगर इधर से इधर आ जाए तो समझ लेना कि ये न्यूट्रल पे है। तो हमें फर्स्ट गियर डालना है, लेफ्ट साइड को लेकर जिस तरह सिंबल दिया गया है आगे धकेलना है। तो ये फर्स्ट गियर जो है पड़ चुका है। फर्स्ट गियर पड़ जाने के बाद आपको धीरे धीरे क्या करना है, आपको क्लच छोड़ना है। तो मैं यहाँ धीरे धीरे क्लच छोड़ रहा हूँ। अब देखिए गाड़ी गड़ रहा है। मैं क्लच अभी पूरा छोड़ा ही नहीं हूँ और गाड़ी गड़ना शुरू हो चुका है।
तो देखिए अब यहाँ पे मैं क्लच पूरा छोड़ चुका हूँ, अब ये गाड़ी गड़ रहा है। अब इसी तरह हमें सेकेंड गियर डालना है, फुल लॉन्ग प्रेस क्लच दबाकर। सेकेंड गियर डालने के लिए हमें इसी तरह नीचे लेना है, एक से सीधा नीचे ही सेकेंड गियर आता है। उसके बाद फिर से हमें आगे बढ़ जाना है धीरे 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 आपको क्लच छोड़ना है, तो काफ़ी आसान है। इसी तरह थर्ड गियर भी आपको उसी तरह डालना है क्लच को दबाकर। अब यहाँ पे थोड़ा सा जो हिंट था मैं गाड़ी चलाने का वो मैं आपको बताया। तो अब यहाँ पे ओमनी में जो नॉर्मल चीज़ें होते हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ और आपको दिखाऊंगा कि 1 से 4 तक गियर जो है किस तरह हम डालते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे मैं क्लच दबा, जब भी गियर डालें तो आपको याद रखना जरूरी है कि आपको क्लच दबाना पूरा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये वाला जो गियर है, जिस तरह मतलब लेफ्ट से राइट को अगर चला जाए तो समझ लेना कि आपका गाड़ी जो है वो न्यूट्रल पे है। तो फर्स्ट गियर डालने के लिए आपको लेफ्ट साइड पे पूरा लेना है और आगे की तरफ को उसको लेना है। तो यहाँ पे फर्स्ट गियर जो है पड़ गया, यानी कि पहला गियर यहाँ पे हमारा लग गया। अब सेकंड गियर के लिए इसी तरह हम नीचे की तरफ पूरा लाते हैं तो सेकंड गियर हमारा यहाँ पे पड़ जाता है। तो एक बात ध्यान में रखना जरूरी है, अगर कोई गियर पे होगा तो इस तरह पूरा नहीं जाएगा, जिस तरह आप न्यूट्रल पे जाता है। मैं दिखाता हूँ न्यूट्रल पे, देखिए यहाँ पे ये न्यूट्रल पे जिस तरह इधर से लेफ्ट से राइट हो जाता है, अगर कोई गियर पे होगा तो वो नहीं हो पाएगा। तो थर्ड गियर डालने के लिए मैं सेकंड गियर और एक बार दिखा देता हूँ। फर्स्ट गियर ये पड़ा, फर्स्ट गियर उसी तरह आपको नीचे लेना है, ये पड़ गया सेकंड गियर। थर्ड गियर के लिए 2 से आपको यहाँ पे लेना है मिडिल पे और फिर धीरे से आगे लेना है राइट साइड में और यहाँ पे आगे को लेना है। ये थर्ड गियर जो है हमारा पड़ गया। इसी तरह फिर से हम इस थर्ड से फोर्थ के लिए नीचे की तरफ आ जाएं तो फोर्थ गियर जो है लग गया हमारा। और रिवर्स के लिए फिर से नॉर्मल पे यानी कि न्यूट्रल पे आना है यहाँ पे, उसके बाद हमको लेफ्ट राइट साइड पे लेना है और पीछे की तरफ लेना है। तो यहाँ पे हमारा जो रिवर्स गियर है वो पड़ गया। तो अब आपको समझ में आ गया होगा गियर किस तरह डाला जाता है। फिफ्थ गियर में यहाँ पे फोर्थ गियर वाला गियर है, अगर आप फिफ्थ वाला होता तो रिवर्स के ऊपर एक फिफ्थ होता है, जिस तरह मैं बताता हूँ। अभी ये न्यूट्रल पे है, अब समझ लीजिए फोर्थ आया, फोर्थ से अब यहाँ पे फिफ्थ के लिए इस तरह आगे लाके यहाँ पे आगे लेना होगा। तो ये अभी जा नहीं रहा है क्योंकि ये फोर्थ गियर वाला गाड़ी है। तो अब यहाँ पे आते हैं, ये वाला जो है वाइपर कंट्रोल है इसका, ये वाइपर कंट्रोल है ऑफ, इसके सीधे में जोड़ेगा ऑफ, ये लो मोड में चलेगा और ये हाई मोड में चलेगा। अब यहाँ पे लाइट कंट्रोल के बारे में भी हम जान लेते हैं।
तो चलिए दोस्तों हम light control के बारे में बातें कर लेते हैं। तो light control का बटन जो है यहाँ पे नज़र आता है, ये वाला स्टिक है, और ये वाला जो मोड है हम ये ऑफ वाला मोड है, ये ऑफ है, और ये हुआ तो यहाँ पे लाइट जलेगा और आगे की तरफ हेडलाइट का जो दो छोटा छोटा लाइट होता है वो जलने लगेगा। इसके बाद ये वाला जो लाइट है ये हेडलाइट जो है जल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो सिंबल है हेडलाइट का, देख सकते हैं हेडलाइट का सिंबल है। और यहाँ पे हम अगर टर्निंग की बात करें तो अगर आप ऊपर की तरफ लेंगे तो लेफ्ट साइड का इंडिकेटर जलने लगेगा, यानी कि लेफ्ट साइड पे आपको जाना है। अगर आपको इसी तरह इसको नीचे लेना है तो राइट साइड का इंडिकेटर जलेगा, यानी कि आपको राइट साइड में जाना है। और दोस्तों अगर आपको पास मांगना है तो पास के लिए जो है दोस्तों देख सकते हैं इसको धीरे से ऊपर को लेना है, पास लाइट जल जाएगा।
वीडियो।